Hello Baccho, ऑल एग्जाम Preparation चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चों, आज मैं फिर से एक नया वीडियो लेकर आई हूँ और यह video BARC Work Assistant exam के लिए है और ये नौवां पार्ट है। इसके पहले मैंने आठ पार्ट डाल दिए। जो बच्चे लोग पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं वो मेरी प्लेलिस्ट में जाकर अन्य वीडियो को भी देख सकते हैं और एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने के पहले मैं आपसे एक ही बात कहना चाहूँगी, अगर मेरे वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करें और शेयर भी करें ताकि अन्य बच्चों को भी फ़ायदा मिले, और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं क्योंकि जो भी वीडियो बनाऊं वो आपको तुरंत ही प्रोवाइड हो जाए। और यह वीडियो एक मॉक टेस्ट पर आधारित है जिससे आपको भी पता लगेगा कि आपकी कितनी तैयारी है। तो पढ़ते हैं यहाँ बच्चों, यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, भारत में गैंडा का प्राकृतिक आवास है। भारत में गैंडा का प्राकृतिक आवास है। पहला ऑप्शन है भरतपुर, दूसरा ऑप्शन है गिर जंगल, तीसरा ऑप्शन है काजीरंगा और चौथा ऑप्शन है नीलगिरी। भारत में गैंडा का प्राकृतिक आवास है कहाँ पर है मतलब? पहला ऑप्शन है भरतपुर, दूसरा गिर जंगल, तीसरा काजीरंगा और चौथा नीलगिरी। बताइए आप लोग। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, काजीरंगा। नेक्स्ट है बच्चों, निम्नलिखित में से किन ग्रहों के उपग्रह नहीं हैं? निम्नलिखित में से किन ग्रहों के उपग्रह नहीं हैं? पहला ऑप्शन है मंगल और शुक्र, दूसरा ऑप्शन है बुध और शुक्र, तीसरा ऑप्शन है मंगल और बुध और चौथा ऑप्शन है नेपट्यून और प्लूटो। बताइए निम्नलिखित में से किन ग्रहों के उपग्रह नहीं हैं? पहला है मंगल और शुक्र, दूसरा ऑप्शन है बुध और शुक्र, तीसरा ऑप्शन है मंगल और बुध और चौथा ऑप्शन है नेपट्यून और प्लूटो। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, बुध और शुक्र। नेक्स्ट है बच्चों, भारत सरकार अधिनियम 1919 को डैश के नाम से जाना जाता है। भारत सरकार अधिनियम 1919 को डैश नाम से भी जाना जाता है। पहला ऑप्शन है मोल मिंटो सुधार, दूसरा ऑप्शन है दूसरा ऑप्शन है मोंटेग चेम्सफोर्ड सुधार, तीसरा ऑप्शन है अधिनियम विनियम सुधार और चौथा ऑप्शन है पिट्स इंडिया एक्ट। बताइए भारत सरकार अधिनियम 1919 को डैश के नाम से जाना जाता है। पहला ऑप्शन क्या है? मोलो मिंटो सुधार, दूसरा ऑप्शन है मोंटेग चेम्सफोर्ड सुधार, तीसरा ऑप्शन है अधिनियम विनियम यमन सुधार और चौथा ऑप्शन है पिट्स इंडिया एक्ट। बताइए।
ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ। इसका आंसर है मोंटेग चेम्सफोर्ड सुधार। नेक्स्ट है बच्चों, निम्नलिखित में से कौन सा चंद्रमा और सूर्य द्वारा समुद्र के स्तर पर गुरुत्वाकर्षण बल के संयुक्त प्रभावों के कारण होता है? क्वेश्चन पुनः रिपीट करती हूँ, निम्नलिखित में से कौन सा चंद्रमा और सूर्य द्वारा समुद्र के स्तर पर गुरुत्वाकर्षण बल के संयुक्त प्रभावों के कारण होता है? पहला है ज्वार, दूसरा ऑप्शन है अपवाह, तीसरा ऑप्शन है धारा और चौथा ऑप्शन है लहर। बताइए। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ। इसका आंसर है ज्वार। नेक्स्ट है बच्चों, मोहम्मद अली जिन्ना के नाम पर भारत के किस गांव या शहर में एक टावर मीनार है? मोहम्मद अली जिन्ना के नाम पर भारत के किस गांव या शहर में एक टावर मीनार है? यहाँ पर पहला ऑप्शन है मुंबई, दूसरा ऑप्शन है अलीगढ़, तीसरा ऑप्शन है कलीकट और चौथा ऑप्शन है गुटुर। बताइए। पहला ऑप्शन है मुंबई, दूसरा अलीगढ़, तीसरा ऑप्शन है कालीकट और चौथा ऑप्शन है गुंटूर। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ। इसका आंसर है गुंटूर। नेक्स्ट है बच्चों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस सत्र में पहली बार तिरंगा ध्वज फहराया गया था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस सत्र में पहली बार तिरंगा ध्वज फहराया गया था? पहला ऑप्शन है कलकत्ता सत्र 1920, दूसरा ऑप्शन है 1920 में नागपुर में कांग्रेस का वार्षिक सत्र, चौथा ऑप्शन है लाहौर कांग्रेस उन्नीस सौ उनतीस और चौथा ऑप्शन है हरिपुरा कांग्रेस सम्मेलन 1938। चारों ऑप्शन सामने लिखे हैं। क्वेश्चन क्या है बच्चों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस सत्र में पहली बार तिरंगा ध्वज फहराया गया? तो पहला ऑप्शन है कलकत्ता सत्र 1920, दूसरा ऑप्शन है 1920 में नागपुर में कांग्रेस का वार्षिक सत्र, तीसरा ऑप्शन है लाहौर कांग्रेस उन्नीस सौ उनतीस, चौथा ऑप्शन है हरिपुरा कांग्रेस सम्मेलन 1938। बताइए। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ। इसका आंसर लाहौर कांग्रेस उन्नीस सौ उनतीस। नेक्स्ट है बच्चों, पृथ्वीराज रासो किसके द्वारा लिखी गई थी? पृथ्वीराज रासो किसके द्वारा लिखी गई थी? पहला है भभूति, दूसरा ऑप्शन है जयदेव, तीसरा ऑप्शन है चंद वरदाई और चौथा ऑप्शन है बाणभट्ट। बताइए, पृथ्वीराज रासो किसके द्वारा लिखी गई थी? पहला भभूति, दूसरा जयदेव, तीसरा चंद वरदाई और चौथा बाणभट्ट।
ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, चंद वरदाई द्वारा। नेक्स्ट है बच्चों, इंडियन नेपोलियन शीर्षक डैश से जुड़ा हुआ है। पहला ऑप्शन है चंद्रगुप्त मौर्य, दूसरा ऑप्शन है समुद्रगुप्त, तीसरा ऑप्शन है चंद्रगुप्त फर्स्ट और चौथा ऑप्शन है हर्षवर्धन। क्वेश्चन क्या है? इंडियन नेपोलियन शीर्षक डैश से जुड़ा हुआ है। पहला ऑप्शन क्या है? चंद्रगुप्त मौर्य, दूसरा समुद्रगुप्त, तीसरा चंद्रगुप्त फर्स्ट और चौथा है हर्षवर्धन। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ। इसका आंसर है समुद्रगुप्त। नेक्स्ट है बच्चों, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार का संरक्षक है? निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार का संरक्षक है? पहला ऑप्शन है न्यायपालिका, दूसरा ऑप्शन है राजनीतिक दलों, तीसरा ऑप्शन है विधानमंडल और चौथा है संसद। निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार का संरक्षक है? पहला ऑप्शन है न्यायपालिका, दूसरा राजनीतिक दलों, तीसरा विधानमंडल और चौथा संसद। बताइए। पहले खुद करोगे तो स्पीड बढ़ेगी और समय पर करने की आदत पड़ेगी। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ। इसका आंसर है न्यायपालिका। नेक्स्ट है बच्चों, निम्नलिखित निम्नलिखित देशों में से किसके पास एक अलिखित संविधान है? निम्नलिखित देशों में से किसके पास एक अलिखित संविधान है? पहला ऑप्शन है यूएसए, दूसरा ऑप्शन है यूनाइटेड किंगडम, तीसरा ऑप्शन है भारत और चौथा ऑप्शन है पाकिस्तान। निम्नलिखित देशों में से किसके पास एक अलिखित संविधान है? पहला यूएसए, दूसरा ऑप्शन है यूनाइटेड किंगडम, तीसरा ऑप्शन है भारत और चौथा ऑप्शन है पाकिस्तान। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ। इसका आंसर है यूनाइटेड किंगडम। नेक्स्ट है बच्चों, वायसराय की कार्यकारी परिषद में शामिल होने वाला पहला भारतीय व्यक्ति कौन था? वायसराय की कार्यकारी परिषद में शामिल होने वाला पहला भारतीय व्यक्ति कौन था? पहला ऑप्शन है दादा भाई नौरोजी, दूसरा ऑप्शन है सच्चिदानंद सिन्हा, तीसरा ऑप्शन है सत्येंद्र प्रसन्ना सिन्हा और चौथा है सत्येंद्र नाथ टैगोर। वायसराय की कार्यकारी परिषद में शामिल होने वाला पहला भारतीय कौन था? दादा भाई नौरोजी, सच्चिदानंद सिन्हा, तीसरा सत्येंद्र प्रसन्ना सिन्हा और चौथा है सत्येंद्र नाथ टैगोर। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ। इसका आंसर है सत्येंद्र प्रसन्ना सिन्हा। नेक्स्ट है बच्चों, निम्नलिखित में से कौन सा आधिकारिक दस्तावेज भारत से संबंधित है? पहला ऑप्शन है व्हाइट पेपर, दूसरा ऑप्शन है ग्रीन पेपर, तीसरा पीली बुक, चौथा इनमें से कोई नहीं। निम्नलिखित में से कौन सा आधिकारिक दस्तावेज भारत के संविधान से संबंधित है? पहला है व्हाइट पेपर, दूसरा ग्रीन पेपर, तीसरा पीली बुक, चौथा इनमें से कोई नहीं। बताइए।
ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, व्हाइट पेपर। नेक्स्ट है बच्चों, मानव जाति के दुख के अंत के लिए अष्टांगिक मार्ग किसने प्रस्तावित किया था? मानव जाति के दुख के अंत के लिए अष्टांगिक मार्ग किसने प्रस्तावित किया गया था? पहला ऑप्शन है महावीर, दूसरा गौतम बुद्ध, तीसरा आदि शंकराचार्य और चौथा कबीर। पहला महावीर, दूसरा गौतम बुद्ध, तीसरा आदि शंकराचार्य और चौथा कबीर। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, गौतम बुद्ध ने अष्टांगिक मार्ग प्रस्तावित किया था। नेक्स्ट है बच्चों, अशोक ने तीसरी बौद्ध परिषद को कहाँ बुलाया था? अशोक ने तीसरी बौद्ध परिषद को कहाँ बुलाया था? पाटलिपुत्र में, दूसरा मगध, तीसरा कलिंग, चौथा सारनाथ। बताइए। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, पाटलिपुत्र। नेक्स्ट है बच्चों, सांख्य प्रणाली शून्य का आविष्कार किसने किया गया था? यानी किसने किया था? सांख्य प्रणाली शून्य का आविष्कार किसने किया था? पहला ऑप्शन है रामानुज, दूसरा आर्यभट्ट, तीसरा पतंजलि और चौथा इनमें से कोई नहीं। सांख्य प्रणाली शून्य का आविष्कार किसने किया था? रामानुज, आर्यभट्ट, तीसरा पतंजलि, चौथा इनमें से कोई नहीं। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, इसका आंसर है आर्यभट्ट। तो बच्चों, आज का वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ और जब भी BARC Work Assistant की फर्स्ट स्टेज का रिजल्ट आ जाएगा तो आपको तुरंत ही मैं प्रोवाइड करा दूंगी। और बच्चों, बहुत बहुत धन्यवाद।